हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे कुकिंग ब्लॉग में। फ्रेंड, आज मैं बनाने वाली हूँ छत्तीसगढ़ की प्रसिद्ध और सबसे महंगी भाजी bohar bhaji. आपके इधर इसको क्या बोलते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हमारे इधर इसको लभेर भाजी बोलते हैं। और मेरे चैनल में आप नए होंगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बनाने के लिए। तो भाजी बनाने के लिए मैंने लिए लभेर भाजी। इसको इस तरह से छोटा छोटा हाथों से तोड़ लेना है, इसको काटना नहीं है। इस भाजी को तोड़कर ही बनाते हैं। तो मैं इतने सारे को तोड़ ली हूँ और दो से तीन बार अच्छे से साफ पानी से धुल ली हूँ। और अब बनाऊंगी भाजी। तो मैं चूल्हे पे कढ़ाई चढ़ा दी हूँ और कढ़ाई में डाल देती हूँ पानी। और मैं इसको खटाई से बनाऊंगी। तो मैंने लिया यहाँ पे अमचूर का पाउडर, आम का। तो पानी में इसको डाल देती हूँ। आप कोई सा भी खटाई ले सकते हैं। और इसमें डाल देती हूँ भाजी को। तो मैं इस तरह से सभी भाजी को डाल देती हूँ पानी में। और इसमें डाल देती हूँ थोड़ा सा नमक। और इस तरह से सभी को मिला देती हूँ। और इसको ढककर कम से कम दस मिनट तक पकाना है। तो मैं भाजी को थाली से ढक देती हूँ। तो देख सकते हैं दस मिनट के बाद भाजी अच्छे से उबल गया है। और इसको निकाल लेते हैं अब एक थाली में। तो मैं सभी भाजी को निकाल लेती हूँ। और चूल्हे पे चढ़ा देती हूँ कढ़ाई। तो मेरा कढ़ाई गर्म हो चुका है और इसमें डाल देती हूँ तेल। और फोरन के लिए मैंने लिया है यहाँ पे एक दो कली लहसुन, तो डाल देती हूँ तेल में। तो लहसुन जो है अच्छे से चटक गया है तो इसमें डाल देती हूँ कटी हुई एक दो मिर्ची। और मिर्ची भी अच्छे से चटक गया तो इसमें डाल देती हूँ थोड़ी सी मेथी। और सभी अच्छे से भुन गए, इसमें डाल देती हूँ सभी भाजी को और थाली से ढक देती हूँ। और खोल कर इसको अच्छे से करछी से चला देती हूँ। और इसको अच्छे से भून लेते हैं मीडियम आंच में। तो देख सकते हैं हमारी भाजी का कलर भी चेंज हो चुका है। इस भाजी को खटाई में ही बनाते हैं। ये भाजी खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। और इसमें हम डालेंगे दो तीन कटा हुआ टमाटर। तो मैं पहले से ही टमाटर काट ली हूँ।
और टमाटर को डाल देती हूँ भाजी में। और टमाटर में डाल देती हूँ स्वाद अनुसार नमक, ताकि टमाटर जो है अच्छे से गल जाए। और टमाटर को ढक देती हूँ भाजी से। और कुछ देर से इसको और अच्छे से पका लेती हूँ। और इसको ढककर अच्छे से पका लेना है। तो मैं थाली से ढक देती हूँ। तो कुछ देर के बाद चेक कर लेती हूँ।
तो देख सकते हैं भाजी में टमाटर अच्छे से गल चुका है। तो इस तरह से हम इस अच्छे से खोद देते हैं।
अब इसको और थोड़ी देर तक पका लेते हैं, जब तक इसकी पानी जो है अच्छे से सूख ना जाए। इस भाजी को बिल्कुल सूखा ही बनाते हैं। यह भाजी रोटी या चावल के साथ भी खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो देख सकते हैं ये भाजी कितना टेस्टी लग रहा है। तो हमारी bohar bhaji बनके रेडी है।
और आज की रेसिपी आप सबको कैसी लगी?
पसंद आई तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।